नमस्कार, SBT News में आपका स्वागत है। पेश है 2 अगस्त मंगलवार दोपहर सवा तीन बजे राजस्थान की 15 बड़ी खबरें। सबसे पहले नजर डालते हैं आज की हेडलाइंस पर। राजस्थान में अब तक सर्वाधिक बारिश श्रीगंगानगर में। सोनिया-राहुल से पूछताछ के बाद नेशनल हेराल्ड के दफ्तर पर ईडी का छापा। इस राखी पर बच्चों को पसंद आ रही टॉय राखी। ट्रेन में खाने-पीने के सामान पर लगेगी पांच फीसदी जीएसटी। इस बार आयोजक संस्थाओं को लगाना होगा इफ्यूलेंट ट्रीटमेंट प्लांट। और अब खबरें विस्तार से सुनिए। बीकानेर संभाग में 10 दिन पहले तक सामान्य से ज्यादा बारिश में बीकानेर टॉप पर था, लेकिन श्रीगंगानगर और जैसलमेर में हुई भारी बारिश ने बीकानेर को प्रदेश में तीसरे नंबर पर धकेल दिया है। सामान्य से 235 एमएम श्रीगंगानगर और एक सौ उनहत्तर एमएम जैसलमेर में ज्यादा बारिश हुई। बीकानेर में सामान्य से एक सौ इक्यावन एमएम बारिश अब तक हुई। चार दिन पहले जैसलमेर में इतनी बारिश हुई कि रेत के टीलों में भी नदी सी बहने लगी थी। यही वजह है कि जैसलमेर औसत से ज्यादा बारिश के मामले में प्रदेश में दूसरे स्थान पर पहुंच गया है। श्रीगंगानगर में भी 10 दिन पहले तेज बारिश हुई, जिसकी वजह से वो टॉप पर है। बीकानेर में अंतिम बड़ी बारिश खाजूवाला में बानवे एमएम हुई थी, इसलिए तीसरे नंबर पर आ गया है। नेशनल हेराल्ड केस से जुड़े मनी लॉन्ड्रिंग मामले में ईडी ने कार्रवाई की है। ईडी की टीम नेशनल हेराल्ड के दफ्तर में छापेमारी कर रही है। बता दें कि ईडी की टीम कांग्रेस अध्यक्ष सोनिया गांधी और पार्टी नेता राहुल गांधी से पूछताछ कर चुकी है। मीडिया से प्राप्त जानकारी के अनुसार आधिकारिक सूत्रों के हवाले से बताया गया कि ईडी ने नेशनल हेराल्ड के दफ्तर के साथ ही बारह ठिकानों पर छापेमारी की है। ईडी ने हाल ही में सोनिया गांधी से तीन दिन तक पूछताछ की थी। तीन दिन की पूछताछ में ईडी ने सोनिया से सौ से ज्यादा सवाल पूछे थे। भाई बहनों के अटूट संबंधों का प्रतीक रक्षाबंधन का पर्व आगामी 11 अगस्त को है। इस पर्व को लेकर अजमेर शहर के सभी इलाकों के बाजारों में राखी की दुकानें सज गई हैं और खरीदारों की भीड़ जुट रही है। बहन अपने भाई की कलाई के लिए विभिन्न डिजाइन वाली राखियां पसंद कर रही हैं। अजमेर शहर के फुटपाथ से लेकर बाजार भर की दुकानों पर लगी रंग बिरंग राखियां भाई बहन के प्यार को बयां करते हुए दिख रही हैं। बहनों ने अपनी भाइयों की कलाई पर राखी बांधकर उनकी लंबी उम्र की कामना करने के लिए अभी से ही खरीदारी करना शुरू कर दिया है। Appellate authority for advanced rulings ने कहा है कि ट्रेनों या रेलवे प्लेटफॉर्म पर सर्व किए जाने वाले फूड पर अब पांच प्रतिशत समान जीएसटी लगेगा। लागू जीएसटी की दर पर चल रहे विवाद को समाप्त करते हुए एएएआर ने कहा है कि चाहे रेलवे लाइसेंस प्राप्त कैटरर की ओर से फूड सर्व किया जाए या फिर बगैर लाइसेंस वाले कैटर मिल सर्व करें, सब पर पांच प्रतिशत जीएसटी दर लागू होंगी।
सार्वजनिक स्थानों पर आयोजित होने वाले रामलीला, दुर्गा पूजा जैसे किसी भी ऐसे समारोह जिसमें खाना बनाने और द्रव्य अपशिष्ट के निपटान के लिए फ्यूल एंड ट्रीटमेंट प्लांट ETP लगाना अनिवार्य होगा। दिल्ली प्रदूषण नियंत्रण समिति डीपीसीसी ने सोमवार को अपने एक आदेश में इस नियम का उल्लंघन करने वालों पर रोजाना की जुर्माना राशि पांच लाख रुपए से बढ़ाकर पचास लाख रुपए करने के निर्देश दिए हैं। डीपीसीसी के इस आदेश के मद्देनजर धार्मिक एवं मनोरंजक समारोह जैसे रामलीला, दुर्गा पूजा आदि के लिए दिल्ली विकास प्राधिकरण डीडीए के खुले स्थान बुक कराए जा सकते हैं। झालावाड़ शहर में बिना अनुमति के नियमों को ताक में रखकर अवैध निर्माण धड़ल्ले से किए जा रहे हैं। नगर परिषद ने शहर में 121 अवैध व बिना अनुमति के निर्माण कार्यों को चिन्हित किया है। अवैध निर्माण पर बुलडोजर चलाने की तैयारी है। पिछले दिनों कलेक्टर डॉक्टर भारती दीक्षित के शहर के दौरे के दौरान बिना अनुमति के नियमों के विपरीत आवासीय व व्यावसायिक परिसरों के निर्माण की शिकायतें आई थी। कलेक्टर ने मौके पर ही अधिकारियों को एक निर्माण कार्य का तत्काल निरीक्षण कर सीज करने के निर्देश दिए थे। साथ ही शहर में अवैध निर्माण व बिना अनुमति के निर्माण कार्यों को चिन्हित करने के लिए तीन सदस्यीय कमेटी बनाने के निर्देश दिए थे। कार्यवाही की सिफारिश की है। देश की सबसे सुरक्षित जेलों में शुमार जोधपुर की सेंट्रल जेल में एक बार फिर मोबाइल मिला है। जेल में तलाशी अभियान के दौरान एक बैरक में रहने वाले दंडित बंदी झालामंड गांव निवासी चैनाराम गुर्जर की निशानदेही पर शौचालय की दीवार में छेद कर छुपाया गया मोबाइल बरामद किया गया है। इस पर दंडित बंदी के खिलाफ रातानाडा थाने में मामला दर्ज कराया गया है। बीकानेर जिले में किराए के भवन में चल रहे अधिकांश सरकारी स्कूलों के हालात बिगड़े हुए हैं। स्कूल के लिए सरकारी भवन उपलब्ध नहीं होने से मजबूरन दो तीन कक्षाएं एक ही कमरे में लग रही हैं। बीकानेर शहरी क्षेत्र में करीब पंद्रह स्कूल किराए की बिल्डिंग में चल रहे हैं। इनमें से अधिकांश में ना तो प्लेग्राउंड है और ना ही कंप्यूटर लैब। बावजूद इसके राज्य सरकार ने इन स्कूलों को दसवीं से बारहवीं में क्रमोन्नत कर दिया है। कमोबेश ऐसे ही हालात अधिकांश सभी किराए की बिल्डिंग में चल रहे स्कूलों के हैं। राज्य सरकार ने इसी साल प्रदेश के सभी दसवीं तक के तीन हजार आठ सौ अट्ठाईस स्कूलों को बारहवीं में क्रमोन्नत किया है। इनमें बीकानेर के एक सौ उनतीस स्कूल शामिल हैं। राजस्थान हाईकोर्ट के मुख्य न्यायाधीश एस एस शिंदे को सेवानिवृत्ति पर विदाई दी गई। इस दौरान उन्हें गार्ड ऑफ ऑनर भी दिया गया। हाईकोर्ट की ओर से सीजे शिंदे की विदाई के लिए जोधपुर मुख्य पीठ में आयोजित रेफरेंस में हाईकोर्ट की जयपुर पीठ के न्यायाधीश व अधिवक्ता वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के जरिए जुड़े। इस मौके पर मुख्य न्यायाधीश शिंदे की पत्नी उमा देवी शिंदे भी मौजूद रही। अब कार्यवाहक मुख्य न्यायाधीश के रूप में न्यायाधीश एम एम श्रीवास्तव इस पद का कार्यभार संभालेंगे।
आयुष्मान भारत योजना के तहत बीकानेर जिले में संचालित हेल्थ एंड वेलनेस सेंटर पर दी जाने वाली स्वास्थ्य सेवाओं को सुदृढ़ करने के लिए स्वास्थ्य विभाग समिति का गठन कर रही है। इसका मुख्य उद्देश्य उप स्वास्थ्य केंद्र एवं अतिरिक्त प्राथमिक स्वास्थ्य केंद्र की व्यवस्था को सुधार करना एवं सुदृढ़ करना है। सभी अतिरिक्त प्राथमिक स्वास्थ्य केंद्र एवं उप स्वास्थ्य केंद्रों पर आयुष्मान भारत जन आरोग्य समिति का गठन किया जाना है। राजस्थान हाई कोर्ट के मुख्य न्यायाधीश एस एस शिंदे के सेवानिवृत्ति पर आयोजित कार्यक्रम के बाद हाईकोर्ट परिसर में पौधारोपण किया गया। इस दौरान न्यायाधीशों ने वहां विभिन्न प्रजातियों के पौधे लगाए, साथ ही दूसरे लोगों से भी पर्यावरण संरक्षण के लिए पौधे लगाने का आह्वान किया। चार माह बाद फिर संभाग के सबसे बड़े बीकानेर के पीबीएम अस्पताल में पार्किंग का ठेका दिया जाएगा। इसे लेकर मशक्कत शुरू की गई है। अगर किसी प्रकार की तकनीकी दिक्कत नहीं आई तो संभवतः आगामी माह में ठेका शुरू हो सकता है। गत दिनों मेडिकल रिलीफ सोसाइटी की बैठक में यह मुद्दा उठा था कि सरकार के सभी तरह की जांचों को निःशुल्क करने से सोसाइटी की आर्थिक स्थिति पहले से ही खराब हो गई है। रही सही कसर पार्किंग का ठेका हटाने से कमजोर हो गई है। इस वजह से अस्पताल प्रशासन ने वापस पार्किंग का ठेका आवंटित करने का मानस बनाया है। अस्पताल प्रशासन ने फैसला लिया है कि ठेका आवंटित करने के बाद केवल चार पहिया वाहनों से ही शुल्क वसूला जाएगा। North Western Railway Employees Union Jodhpur मंडल के कार्यालय में मुख्य लोको पायलट राकेश कुमार का सेवानिवृत्त होने पर सम्मान समारोह का आयोजन किया गया। कार्यक्रम में मंडल सचिव मनोज कुमार परिहार व मंडल अध्यक्ष महेंद्र व्यास ने उनका माला व साफा पहनाकर सम्मान किया। वहीं मंडल तथा शाखा के पदाधिकारियों ने मोमेंटो देकर स्वागत किया। आईपीएस देवेंद्र बिश्नोई ने सोमवार को दोपहर बाद भ्रष्टाचार निरोधक ब्यूरो बीकानेर के पुलिस अधीक्षक पद पर कार्यभार ग्रहण कर लिया। पदभार ग्रहण करने से पहले उन्होंने बाल गोपाल यानी ठाकुर जी एवं राष्ट्रपिता महात्मा गांधी जी को प्रणाम किया। इसके बाद सीट पर बैठते ही चार्ज नोट पर हस्ताक्षर किए। आईपीएस बिश्नोई ने कहा कि वह बीकानेर से पूरी तरह वाकिफ है, जनता से जुड़ा हूं। एसीबी एक नया फील्ड जरूर है, लेकिन मैं नया नहीं हूं। सरकार और जनता का भरोसा कायम रखूंगा। नवनियुक्त पुलिस अधीक्षक बिश्नोई ने कहा कि सरकार की मंशा है कि भ्रष्टाचार खत्म हो, इसके लिए हर संभव कोशिश करेंगे। जोधपुर विकास प्राधिकरण के आयुक्त अवधेश मीणा के निर्देशानुसार अवैध निर्माण व अतिक्रमणों पर नियमित रूप से कार्यवाही की जा रही है। इसी क्रम में दस्ते द्वारा ग्राम संगरिया खसरा संख्या 15 में अवैध रूप से निर्मित व्यावसायिक गोदाम को सीज किया गया। अतिक्रमित द्वारा निरंतर अवैध निर्माण कार्य करवाया जा रहा था। प्राधिकरण दस्ते ने उक्त अवैध व्यावसायिक गोदाम पर तीन ताले लगाकर उसे सीज कर दिया।
फिलहाल इस बुलेटिन में इतना ही, फिर हाजिर होंगे और बड़ी खबरों के साथ।
अगर आप भी अपने आसपास की छोटी बड़ी और महत्वपूर्ण खबरों से अपडेट रहना चाहते हैं तो सब्सक्राइब कीजिए हमारे चैनल SBT News को और प्रेस कीजिए बेल आइकन पर।